आप सभी को एमेंजी कोकिंग की ओर से प्यार भरा नमस्कार आज हम समर स्पेसियाल पपेया का जूस बनाने वाले वैसे तो पपेया हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है उसमें बहुत सारी विटेविन्स रहता है डक्टर भी बोलता है इसको पपेया जूस जितना खाएगे वह अच्छा है मुझे याद है मेरे को एक बार बुखार हुआ था बहुत काफी दिनों से अच्छा नहीं बाद वो दो तिन दिन में जो मेरी प्लेटलेट है वो नर्मोल हो गया तो मुझे तब पता चला कि पपेता का जूस बाकी बहुत ही हेल्थ के लिए अच्छा है तो चलिए जल्दी जल्दी आज बनाते है पपेया का जूस उसे बनाने के लिए हमने 500 ग्राम का एक पपेया बिल्कुल फ्रेस और ताजा पपेया हमने लिया है उसमें से आधा हम ले लेंगे जूस बनाने के लिए पहले ये पपेया की उपर की भाग को ऐसा ही काट लेते है उसके बाद बीच में से इसको आधा कर देंगे दो टुकड़े करके हो गया आधा आब ये जो नीचे का भाग को इसको रख देते हैं आब ये आधा जो है इसको हम बनाएंगे जूस इसका फेले छिलका उतार लेते साइड में से हो गया आब इसको छोटे छोटे पीस करके काट लेते हैं हुआ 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 है अब इन सारे पपेया को हमने छोटे छोटे काट लिया आब इसको ग्राइंडर में ग्राइंडिंग करेंगे अब इन पपेया की टुकडे को ग्राइंडर में डाल देते हैं अब उसमें डालेंगे तीन चमच चीनी का पाउंडर फिर उसमें डालेंगे एक ग्लास बोईल किया हुआ दूदू दूदू जो है इसको बनाने से पहले बोईल करके इसको थंडा कर ले उसके बाद ये बनाएं फिर उसमें चार पांच काजू की दाने और कुछ बादाम की टुकडे डाल दीजिए इसकी साथ साथ एक दो एलाइची की टुकडे भी डाल देते हैं उसमें आप कर लेते हैं इसको ग्राइंडिंग आप देख सकते हमारा जो पपया है वो अच्छी तरह से पीस कर तयार हो गया है आप इसको एक ग्लास में ले लेते हैं पहले एक ग्लास में दो तिन बरब का टुकडा ले लेते हैं आप उसमें डाल देते हैं पीसी हुई पपया का जूस आप इसके उपर काजू और बादाम की छोटे छोटे टुकडा करके उसमें इसके उपर डाल दीजिए बिल्कुल इसी तरह आप देख सकते हैं हमारा जो पपया का जो जूस है वो रेडी है देखिए कितनी खुश्रत लेग रहा है और बहुत ही टेस्टी भी है हेल्थी भी है जरूर आप अपनी घर में बनाए और इसको जरूर खाईए मुझे एकिन है आज की रेसिपी आप लोगों को बहुत बहुत पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो चनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए तो थेंक्यू दस्तों बार